ये कहानी राजस्थान के कोटा सहर के एक भूतिया हाबेली के बारे में है ये हाबेली राजा महराजा के समय में बनाई वी थी लेकिन पिछले 18 सालों में इस हाबेली में आज तक कोई भी रहने के लिए नहीं आया है इक्षा होने पर भी इस हबेली में कोई भी नहीं रापा रहा था क्योंकि लोगों का काना था कि इस हबेली में भूत पुरत का साया है जब अजीत सिंग को इस हबेली के बारे में पता चला तो उसने ते किया कि वह इस रास को जान करी रहेंगे क्योंकि लोग इस हवेली में नहीं रापा रहे हैं उसने मजबूत इक्षा सक्ती से हवेली में रहने के पूरी तैयरी कर ली जब उसने हवेली के अंदर जाने के लिए पैर आगे बढ़ाया तो दरबाजे पे किसी अंजान ब्यक्ति ने उसे रुख लिया और नजदिक जाके बोला कौन हो आप और किदर जा रहे हो अजीत सिंग ने जवाब देने के बज़ा उसने सामने वाले से सवाल किया जी आप कौन मेरा नाम अरजून सिंग है और मैं यहीं पास में राता हूँ यहाँ बहुत खत्रा है यह सुनकर अजीत सिंग खूस हो गया जैसे उन्हें कोई लोटरी लग गई हो अरजून ने उसकी खुसी को देखकर बोला आप क्यूं खूस हो रहे हो आपको तो भूत का नाम सुनकर डर लगना चाहिए सायद आपको पता नहीं होगा कि मैं भूत प्रेट में काफी दिल्चस्पी रखता हूँ अगर इस हबेली में भूत है तो मैं अंदर जाओंगा और सारी सच्चाई का पता भी लगाओंगा इतना कागर अजीत सिंग उस हबेली में चले गए लेकिन अजीत ने उस पर ध्यान नहीं दिया थोड़ी तेरे बाद दूसरा बल्ब चालू बंध होने लगा फिर तो हबेली की सारी लाइटे चालू बंध होने लगी के सब देखकर अजीत अपनी जगा पे खड़ा हो गया और संपुन साओ चेत हो गया अचानक उसके सामने एक छोटा टेबल हावा में उड़ने लगा करीबन छे पूठ हावा में उपर जाके गोल-गोल गुमने लगा और बाद में अजीत के और तेजी से आने लगा अजीत ने तुरंद ही अपने जगा बजल दी और दूसरी और चला गया और वे टेबल वही जाके गिरा जहां अजीत खड़ा था अजीत कुस समझ पाता उतने में सोपे किसी टूसकी और आने लगी वह जल्दी खड़ा हो गया और छलांग लगा के दूसरी और कुद गया जिसके कारण सोपे दिबाल को टकराया और अजीत बच गया अचानक सब कुस सांथ हो गया जीत ने चारोर सतरक्ता से देखा और बड़ी अबाज में बोला तुम जो भी हो सामने आकर के बात करो वहीं एक बड़ी परचाई उसके सामने आई जीत ने उस परचाई को देखकर बोला कौन हो तुम और क्यो मुझे मारना चाते हो परचाई तुमारी बूल के कारण अजीत मेरी बूल मैंने कुन से बूल की है परचाई इस हाबेले में आने के बूल मैं किसी को भी इस हाबेले में खुस नहीं देख सकता अजीत लेकिन क्यों वह पच्छाय ने जवाब दिया आज से 18 सल पहले इस हबेली के मालिक ने मुझे यहीं पे ही मार डाला था, मेरी कोई गलती भी नहीं थी, इस कारण के वज़ा से मेरी आत्मा इस हबेली में भटकती रहती है, मैं किसी को भी इस हबेली में नहीं रहने दूँगा, क्योंकि इस हबेली में मेरा खुन हुआ था, इस हबेली में जो भी रहने के लिए आया का उसकी मोत होगी, अजीत ने का, मैं तुम्हें अपने असली रूप में देखना चाहता हूँ, तुम्हें मारने से पहले मैं तेरी यह एक्छा भी अवस्पूरी करूँगा, और उस परचाई ने एक भयानाग दर्मयान ग्रूप ले लिया, उसका चेहरा इतना भयानाग था कि अजीत भी एक छान के लिए डर गया था, लेकिन दुसरी ही चन अपने आप पर काबू पा लिया, बाद में इसने अपनी जेब में से सपेद पौडर निक और उस भूद के उपर फेक दिया, भूद के उपर पौडर परते हो जलने लग गया, बड़ी बड़ी ज्वालाई उठने लगी, वे बहुत जोर जोर से चिलाने लगा और बाद में पूरी तरह से जल गया, उसके बाद अजीत ने चैन से सांस लिया और वहीं पर सो गया, दूसरे दिन सुबा जब अजीत को स कैसी लगे पिलीज हमें कॉमेंट में जरूर बता है